Waheguru Waheguru Waheguru.
Shri Guru Nanak Dev ji का एक बड़ा प्यारा सेवक था भाई शीहा। गुरु जी की संगत का उस पर इतना असर था कि वह हर समय बानी से जुड़ा रहता। नाम जपना, किरत करनी, मिल बांट कर खाना, ये उसका स्वभाव था। इस तरह भाई शीहा और उसकी पत्नी गुरु नानक देव जी के हुक्म अनुसार अपना जीवन बिता रहे थे। भाई शीहा जो एक बहुत गरीब लकड़हारा था, दिन भर बड़ी मेहनत मशक्कत करके जंगल से लकड़ियां काटता, फिर शहर जाकर बेच आता। जो पैसे मिलते उससे उनका बड़ा मुश्किल से गुजारा चलता। कई कई दिन तो ऐसा होता उसे और उसके परिवार को भूखे ही रहना पड़ता। एक बार कुछ ऐसा ही हुआ, भाई शीहा 3 दिनों तक एक भी पैसा ना कमा पाया, उसकी लकड़ियां ना बिकी। फिर भी उस सब्र और संतोष की मूर्त ने एक बार भी प्रभु के आगे शिकायत शिकवा ना किया, बल्कि तेरा भाणा मीठा लागे कहकर अपने मन को मना लिया। चौथे दिन प्रभु ने मेहर की और उसकी कुछ लकड़ियां बिक गई। वह बहुत खुश हुआ। राशन लेने एक करियाने की दुकान पर जा पहुंचा। उस दुकान का मालिक भाई लहना जी थे, जो आगे चलकर सिखों के दूसरे गुरु श्री guru angad dev ji कहलाए। भाई शीहा हर रोज उसी दुकान से राशन खरीदा करता था। काफी दिनों बाद अपनी दुकान पर आया देख भाई लहना जी ने पूछा, क्यों भाई शीहा, आज बड़े दिनों बाद राशन लेने आए हो? भाई शीहा बोला, इतने दिनों से मुझे कोई कमाई नहीं हुई, आज प्रभु की कृपा से मुझे कमाई हुई है, सो इन पैसों को आप मुझे राशन दे दें। भाई लहना जी ने उसे मुट्ठी भर आटा दे दिया। तब भाई लहना जी ने सोचा, इतने कम आटे से मुश्किल से 2-3 प्रसादे ही तैयार होंगे, इस तरह इसके सारे परिवार का पेट कैसे भर पाएगा। सो उन्होंने 2 मुट्ठी आटा अपनी तरफ से उसमें और डाल दिया और भाई शिया जी से बोले, देखो भाई, तुम्हारे दिए पैसों में तो केवल मुट्ठी भर आटा ही आता है, सो मैंने अपनी तरफ से 2 मुट्ठी आटा और डाल दिया है ताकि तुम आज इतने दिनों बाद भरपेट भोजन खा सको। इतने वचन सुनकर भाई शीहा वहीं रुक गया और बोला, मेरे सदगुरु का हुक्म है कि अपनी मेहनत की कमाई खाओ, सब्र संतोष धारण करो, इसलिए जो मेरे कर्मों में था वो मुझे मिल गया। जो आटा आपने अपनी तरफ से डाला है वो वापस निकाल लो, आपकी वस्तु पर मेरा कोई हक नहीं, क्योंकि पराया हक खाकर मुझे प्रभु की दरगाह में स्थान नहीं मिलेगा। अगर दूसरों की कमाई पर नजर भी रखी तब भी दरगाह में मुझे बड़ी सजा मिलने वाली है। भाई लहना जी ऐसी बातें सुनकर बड़े हैरान हुए। इतना प्यार सम्मान है अपने गुरु के लिए।
भाई लहना जी बड़े दयालु थे। आटा देने का उनका केवल यही उद्देश्य था कि भाई शीहा आज भरपेट भोजन खा सके। पर भाई शीहा ने फिर कहा, आप 2 मुट्ठी आटा वापस ले लें, नहीं तो मैं आगे से आपकी दुकान पर आना बंद करके कहीं और से राशन ले लूँगा। भाई लहना जी दिया हुआ आटा वापस लेना नहीं चाहते थे, पर यहाँ पर उन्हें ये चिंता नहीं हुई कि कहीं मेरा ग्राहक यहाँ आना बंद ना कर दे, बल्कि कहीं गुरमुख व्यक्ति उनके पास आना बंद ना कर दे। सो भाई लहना जी ने दिया हुआ 2 मुट्ठी आटा वापस ले लिया। भाई लहना जी के मन में फिर भी कई विचार आने लगे कि एक मुट्ठी भर आटे में पूरे परिवार के लिए ये भोजन कैसे तैयार करेगा। कहते हैं भाई लहना जी उसी वक्त अपनी दुकान बंद करके भाई शीहा के पीछे चुपके से दबे पांव चल दिए। भाई शीहा ने घर पहुंचकर पत्नी से कहा, आज सतगुरु की बड़ी कृपा हुई है, मैं अपनी कमाई से कुछ राशन लाया हूँ, सो तुम अब भोजन बनाने की तैयारी करो। कहते हैं भाई लहना जी भाई शीहा जी के घर की दीवार के सहारे सारी बातें सुन रहे थे। भाई शीहा की पत्नी का स्वभाव भी बड़ा दयालु और संतोषी था। मुट्ठी भर आटा देकर उसने अपने पति से ये नहीं कहा कि आज 3 दिनों बाद केवल तुम मुट्ठी भर आटा लाए हो, मैं क्या करूं इसका, बल्कि वो भी गुरमुख स्त्री थी, उसके माथे पर जरा सी भी शिकन ना थी। प्रभु का शुक्र मनाती हुई उसने भोजन तैयार किया। कुछ ही पल में 3 पतली पतली रोटियां लाकर पति के सामने रख दी। उसी पल पति और पत्नी के बीच भोजन के लिए बहस छिड़ गई। पत्नी बोली, आप 2 रोटी खा लो, एक रोटी मैं खा लूंगी। सारा दिन आप बहुत मेहनत मशक्कत करते हो, इसलिए आपको ज़्यादा भोजन चाहिए। इतना सुनकर भाई शीहा ने कहा, नहीं, बल्कि तुम्हें रोटी ज़्यादा खानी चाहिए, क्योंकि तुम्हें छोटे बच्चे को अपना दूध पिलाना है। अगर तुम रोटी कम खाओगी तो बच्चा भूखा रह जाएगा। भाई लहना जी जो सब कुछ दीवार के साथ लगे सुन रहे थे, उनकी आंखें आंसुओं से भर गई। अभी पति पत्नी में आपस में रोटी को लेकर बहस ही चल रही थी कि उनके घर एक साधु ने दस्तक दी और बोला, मैंने सुना है कि ये गुरु nanak के सिख का घर है, मुझे बड़ी भूख लगी है, कृपा करके मुझे भोजन खिला दो। मैं सारे गांव में घूम कर आया हूँ, पर मुझे किसी ने भोजन नहीं खिलाया। कहते हैं तब भाई शीहा ने उस साधु को अंदर बिठाया, उसका बड़े अदब से स्वागत किया, उसके सामने एक रोटी परोस दी। सोचने की बात है कि भाई शीहा को कितने दिनों बाद भोजन मिला था और वह भोजन भी साधु को खिला दिया। तब भी पति पत्नी दोनों के माथे पर कोई शिकन ना आई। ये गुण होते हैं गुरमुखों के, जो गुरु की संगत करने से ही पैदा होते हैं।
वह दंपति इस इंतजार में थे कि साधु के जाने के बाद दोनों रोटी खाकर अपनी भूख शांत कर लेंगे। भाई शीहा ने पत्नी से कहा, साधु के एक रोटी खाने से हमारा झगड़ा ही निपट गया, चलो अच्छा हुआ, अब हम दोनों एक एक रोटी खा लेते हैं। उसी पल साधु ने आवाज लगाई, मुझे एक और रोटी चाहिए, मेरी भूख शांत नहीं हुई। तब भाई शीहा ने बिना हिचकिचाए एक और रोटी साधु को खिलाकर विदा किया। अब उनके पास एक ही रोटी बची जो उन्होंने आधी आधी खाकर गुजारा किया। भाई लहना जी ने यह सब अपनी आंखों से देखा और बड़े भावुक होकर दरवाजा खटखटाया और भाई शीहा को जोर से उन्होंने अपने गले लगाकर कहा, भाई शीहा जी, आप तो बहुत सब्र और संतोष की मूर्त हो, आपका इतना बड़ा दिल आखिर किसने बख्शा है? मैंने तो सुना है जब भूख बहुत बढ़ जाती है तो मनुष्य का सब्र और संतोष सब खत्म हो जाता है, पर बड़ी हैरानी की बात है कि इतने मुश्किल समय में भी आपने अपनी भूख कम कर ली और सब्र संतोष बेइंतहा कर लिया। भाई लहना जी ने कहा, तुम्हारे गुरु कहाँ रहते हैं? तो भाई शीहा जी ने कहा, मेरे सतगुरु जी श्री नानक देव जी हैं जो करतारपुर में रहते हैं, वो खुद ही करतार का रूप है। मेरे गुरु श्री नानक देव जी जात पात कर्मकांडों को नहीं मानते, सभी को एक निरंकार से जोड़ने का आदेश देते हैं। वे सांझी खेती करते हैं, साझा लंगर लगाते हैं। उन्होंने बहुत सारी बानी की रचनाएं की हैं। भाई शीहे से ऐसी बातें सुनकर भाई लहना जी के मन में श्री गुरु नानक देव जी से मिलने की बड़ी तीव्र इच्छा पैदा हुई। हर साल की तरह जब भाई लहना जी संगतों के साथ माता ज्वाला जी के दर्शन करने गए, तब वे रास्ते में एक धर्मशाला में विश्राम करने रुके। सारी संगतें सारे रास्ते में माता की भेंटें गाती आ रही थी, पर भाई लहना जी गहरी सोच में डूबे रहे। संगतों को धर्मशाला में छोड़कर खुद करतारपुर के लिए निकल गए। उस समय रावी नदी उफान पर थी, पर गुरु नानक देव जी को मिलने के दृढ़ संकल्प ने उन्हें पल भर में ही नदी पार करवा दी। उस समय उन्हें एक लंबे ऊंचे गठीले शरीर वाले बुजुर्ग दिखाई दिए। भाई लहना जी ने उनसे पूछा कि श्री गुरु नानक देव जी कहाँ रहते हैं? तब वह बुजुर्ग उनके घोड़े की लगाम पकड़कर गुरु नानक देव जी के घर के पास छोड़कर चले गए। भाई लहना जी ने जैसे ही श्री गुरु नानक देव जी के घर में प्रवेश किया तो उन्होंने क्या देखा कि रास्ता दिखाने वाले बुजुर्ग खुद श्री गुरु नानक देव जी ही थे। भाई लहना जी उन्हें देखते ही हैरान हो गए कि ये तो वही पुरुष हैं जिन्होंने मेरी घोड़ी की लगाम पकड़कर मुझे यहाँ तक पहुंचाया है। श्री गुरु नानक देव जी ने उनसे पूछा, तुम्हारा क्या नाम है? तो उन्होंने कहा, मेरा नाम लहना है। गुरु जी मुस्कुरा कर बोले, अगर तू लहना है तो हमने तेरा देना है।
भाई लहना जी ने गुरु जी के चरणों में माथा टेका और अपनी भूल की माफी मांगते हुए बोले, हे मेरे मालिक, मेरे से भारी भूल हो गई जो मैं घोड़ी पर सवार था और आप पैदल चलकर मेरा मार्गदर्शन कर रहे थे। गुरु जी तब बोले, ये कोई नई बात नहीं है, हमेशा ही लेने वाले घोड़ियों पर होते हैं और देनहार धरती पर पैदल चलते हैं। भाई लहना जी ने गुरु जी के अनमोल वचनों को सुनकर अपने अंदर प्रकाश महसूस किया। भाई लहना जी हैरान थे कि जो प्रकाश, जो रोशनी मुझे देवी माता के दर्शनों से महसूस ना हो सकी, वो पल भर में कैसे प्राप्त हो गई। इसके बाद भाई लहना जी हमेशा ही गुरु जी की सेवा में लीन रहे। भाई लहना जी अपने गुरु के इतने प्यारे सेवक बने कि गुरु नानक देव जी ने अपनी गद्दी अपने पुत्रों को न देकर बल्कि भाई लहना जी को सौंप दी और उन्हें लहना जी से guru angad dev ji नाम दिया और सिखों का दूसरा गुरु घोषित कर दिया। इस प्रकार guru angad dev ji को गुरगद्दी प्राप्त हुई। वाहेगुरु जी का खालसा, वाहेगुरु जी की फतेह।